नमस्कार साथियों, मैं Nishan Nanak classes Shiv sir YouTube channel पे आप सभी साथियों का हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी को पता है, यूट्यूब चैनल के ऊपर जो हमारी सीरीज चल रही थी करंट अफेयर का रिवीजन क्लास, उसी सीरीज को कंटिन्यू करते हुए मैं आज आपके सामने लेके आया हूं 23 मार्च 2024, जिसको हम क्या मनाते हैं, 23 मार्च को शहीदी दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। उसी सीरीज के कंटिन्यू करते हुए 23 मार्च 2024 के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन हैं उन सब का हम करेंगे रिवीजन। ठीक है, इसके अंदर हम क्या देखेंगे साथियों, प्रदेश में छह श्री राम जानकी औद्योगिक क्षेत्र विकसित किए गए हैं। प्रदेश यानी Rajasthan के अंदर, इसके बारे में हम देखेंगे। पोस्टल और होम वेटिंग मॉनिटरिंग के लिए postal portal postal buddy launch किया गया है, इसके बारे में देखेंगे। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल गोवा में Rajasthan का प्रदर्शन कैसा रहा, इसके बारे में हम देखेंगे। ठीक है, तो सभी साथियों से उम्मीद है क्लास शुरू करने से पहले आप इस क्लास को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और जितने भी मैं आपको उत्तर पूछूंगा, प्रश्न करवाऊंगा, उन सब का आपको उत्तर कमेंट बॉक्स के अंदर देना होगा, क्योंकि आपने ये सुबह क्लास NANAK CLASSES की ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के ऊपर गुरुदेव के द्वारा पढ़ ली थी। ठीक है, तो आइए चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर एक की। मात्र चार क्वेश्चन है इस क्लास के अंदर, लेकिन वो चार क्वेश्चन आपको बहुत ही ज़्यादा सहायता करेंगे आप, आपके आने वाले एग्जाम के अंदर। तो शुरुआत करते हैं साथियों। निर्वाचन आयोग द्वारा प्रदेश में मत पत्रों यानी पोस्टल बैलेट होते हैं जो, के लिए कौन सा सुविधा पोर्टल लॉन्च किया गया है? किसके द्वारा? निर्वाचन आयोग के द्वारा। अभी निर्वाचन आयोग यानी केंद्रीय निर्वाचन आयोग, किसके द्वारा? केंद्रीय निर्वाचन आयोग की बात हो रही है। केंद्रीय निर्वाचन आयोग के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो उस पोर्टल का नाम क्या है, आपको नाम बताना है। आपके सामने ऑप्शन पड़े हैं C visual app, postal buddy app, election सुविधा या पोस्टल सहज। आपको इन चारों में से उत्तर देना होगा। तो इसका क्या उत्तर होगा? आपके पास 10 सेकंड का समय है, क्योंकि आपने ये क्लास सुबह देखी थी, तो आप इसका उत्तर है वो कमेंट बॉक्स के अंदर दोगे। कौन सा है? सी विजुअल ऐप है या पोस्टल बड्डी ऐप है या इलेक्शन सुविधा ऐप है या पोस्टल सहज ऐप है? तो कौन सा ऐप है इसके अंदर साथियों? इसके अंदर जो ऐप होगा उस ऐप का क्या नाम है जो केंद्रीय निर्वाचन आयोग ने प्रदेश में मतों के द्वारा लॉन्च किया गया है, उसका नाम है पोस्टल बड्डी। किसके द्वारा किया गया है? पोस्टल बड्डी के द्वारा किया गया है प्रदेश में मत। ठीक है, किसके द्वारा? पोस्टल बड्डी ऐप किया गया है निर्वाचन आयोग के द्वारा। ठीक है, यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। Question number next, next question के अंदर क्या दे रखा है? नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर दे रखा है प्रदेश में कितने श्री राम जानकी औद्योगिक क्षेत्र विकसित किए जाएंगे? कौन से? श्री राम जानकी औद्योगिक क्षेत्र के बारे में बात हो रही है, यानी Rajasthan के अंदर कितने विकसित किए जाएंगे, प्रदेश के अंदर कितने विकसित किए जाएंगे। ये आपके सामने ऑप्शन है दो, छः, बारह और छत्तीस। तो कितने विकसित किए जाएंगे?
कितने विकसित किए जाएंगे? सभी साथी इसका कमेंट बॉक्स के अंदर उत्तर देंगे। दो किए जाएंगे या छः किए जाएंगे या बारह किए जाएंगे या छत्तीस किए जाएंगे? तो कितने किए जाएंगे इसका? इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा साथियों छः। कितने किए जाएंगे? छः किए जाएंगे। कितने? छः किए जाएंगे। श्री राम जानकी औद्योगिक क्षेत्र प्रदेश के अंदर जो विकसित किए जाएंगे छः किए जाएंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। नेक्स्ट के अंदर क्या दे रखा है? नेक्स्ट के अंदर दे रखा है दिवस व उससे संबंधित असत्य कथन बताइए। क्या बताना है? असत्य कथन बताना है। दिवस व उससे संबंधित क्या बताना है साथियों? असत्य कथन बताना है। विश्व जल दिवस है वो मनाया जाता है 22 मार्च को। क्या ये कथन सही है या गलत है? शहीद दिवस है वो मनाया जाता है 23 मार्च को, ये क्या ये सही है? विश्व वानिकी दिवस है वो मनाया जाता है 21 मार्च को और चिड़िया दिवस है वो मनाया जाता है 23 अप्रैल को। तो इनमें से कौन सा कथन कौन सा बताना है साथियों? असत्य कथन बताना है हमें। कौन सा बताना है? असत्य कथन बताना है। तो असत्य इनमें से कौन सा है आप मेरे को बताओगे कौन सा कथन है वो असत्य कथन है। ठीक है, असत्य कथन की आप खोज करेंगे तो असत्य कथन कौन सा होगा वो आप मेरे को बताओगे। इनमें से कौन सा असत्य कथन है आप कमेंट बॉक्स के अंदर इसका उत्तर दीजिए, कौन सा कथन है वो असत्य कथन है। ठीक है, कौन सा कथन आ जाएगा साथियों इसके अंदर? असत्य, असत्य कथन है वो आ जाएगा चिड़िया दिवस। कौन सा आ जाएगा? चिड़िया दिवस है वो। ये कथन कौन सा हो जाएगा? ये कथन हो जाएगा साथियों असत्य। असत्य क्यों हो जाएगा? आप मेरे को कमेंट बॉक्स के अंदर इसका जवाब दोगे। असत्य कथन है ये क्यों है? चिड़िया दिवस कब मनाया जाता है? पिछले दो या तीसरी क्लास के अंदर मैंने आपको बताया था भी चिड़िया दिवस, सर ने भी आपको बताया था और मैंने भी आपको बताया था चिड़िया दिवस कब मनाया जाता है। विश्व जल दिवस बाईस इसको मनाया जाता है बाईस मार्च को। शहीदी दिवस कब मनाया जाता है? आज या तेईस मार्च को मनाया जाता है। विश्व वानिकी दिवस इक्कीस मार्च को मनाया जाता है। तो असत्य कथन कौन सा हो जाएगा? असत्य कथन हो जाएगा इनमें से चार नंबर। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन आज का, इसके अंदर हम क्या देखेंगे? सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल गोवा में Rajasthan ने कुल कितने पदक जीते? किसके अंदर? सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल हुए थे जो गोवा के अंदर, उसमें Rajasthan ने कुल कितने पदक जीते ये पूछ रहा है। चौदह पदक जीते, अठारह पदक जीते, चौंतीस जीते या छियासठ जीते? तो कितने पदक जीते थे आप बताओगे? कितने जीते थे? चौदह जीते हैं, अठारह जीते हैं, चौंतीस जीते हैं या छियासठ जीते हैं? कितने कथन जीते हैं इसके अंदर? इसके अंदर जो हमारा सही कथन हो जाएगा वो होगा डी। कौन सा उत्तर सही होगा साथियों? वो होगा डी, यानी 66 कथन जीते हैं इसके अंदर। ठीक है, तो ये थी हमारी आज की क्लास। तो ये देख लेना हमारे NANAK CLASSES App के ऊपर क्या चल रहा है, Current affairs की सीरीज चल रही है जिसके अंदर आपको डेली का टेस्ट दिया जाता है, डेली पीडीएफ दी जाती है, वीकली टेस्ट दिया जाता है, मंथली टेस्ट दिया जाता है। तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हो और आपको 23 से 27 मार्च तक, 23 मार्च से 27 मार्च तक इसके अंदर छूट भी मिलेगी, ठीक है। तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। अगर आपको क्लास अच्छी लगती है तो क्लास को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप NANAK CLASSES SHIV SIR YouTube channel पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।